हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि किसी भी पावर सप्लाई के अंदर अगर दो optocoupler रहे तो उसको कैसे मॉडिफाई करके रिपेयर करा जाता है, क्योंकि इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने के लिए मेरे पास काफ़ी दिन से रिक्वेस्ट आ रहा था। तो फाइनली आज के इस वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक डबल optocoupler वाला पावर सप्लाई को मॉडिफाई करके रिपेयर कर सकते हो। मेरे हाथ में अभी ये जो स्मार्ट टीवी का बोर्ड देख रहे होंगे, इसके अंदर दो अलग-अलग पावर सप्लाई है। इसका बैकलाइट सेक्शन को मैं छोड़ देता हूं क्योंकि वो एक अलग सेक्शन है, लेकिन इसका जो मेन कंट्रोल सेक्शन है इसके अंदर आप देख सकते हो दो optocoupler लगा हुआ है, जो कि आप यहां पर देख सकते हो। तो आखिर अगर ये हमारा बोर्ड ख़राब हो जाए या इसका पी डब्ल्यू एम आई सी वगैरह ख़राब हो जाए या कोई दूसरा मॉसफेट वगैरह ख़राब हो जाए इस प्रकार से, तो हम उसको क्या रिपेयर कर सकता हूँ अगर सेम नंबर का कंपोनेंट्स मार्केट से ना मिले तो। तो ये दोस्तों बिल्कुल कर सकते हो। जो हमारे पास फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर है उसको लगा के भी आप ठीक कर सकते हो। उसके अलावा जो हमारे को पाँच वायर वाला एलईडी टीवी का मॉड्यूल मिलता है वो भी आप लगा के ठीक कर सकते हो। तो इसके लिए एक आपको सिंपल सा फंडा फॉलो करने होंगे, और वो फंडा क्या है और जो प्रोसेस क्या होता है इस डबल optocoupler का पावर सप्लाई को मॉडिफाई करने के लिए, चलिए अब मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूँ एक एक पेन और कॉपी लेकर। चलिए दोस्तों अब मैं आपको समझाता हूँ कि आखिर डबल optocoupler वाला पावर सप्लाई को कैसे मॉडिफाई किया जाता है। तो आपको समझाने के लिए मैंने अपने मदरबोर्ड का एक पिक्चर मैंने यहाँ पे प्रिंट करके रखा हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हो इस जगह पर। तो इस जगह पे दो optocoupler लगा हुआ है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इन दोनों optocoupler के अंदर से किसके साथ हमें फीडबैक का कनेक्शन करना है। इन दोनों के अंदर से मैंने एक व्हाइट पेपर ले लिया हूँ।
तो मैं इस व्हाइट पेपर के अंदर सबसे पहले तो ड्रॉ कर लेता हूँ उन दोनों optocoupler को जो दो optocoupler हमारे पावर सप्लाई सेक्शन के अंदर लगा रहता है। तो हमने यहाँ पर दो optocoupler को ड्रॉ करा हूँ जिसका नंबर है एट वन सेवन। खास करके जो भी हमारा पावर सप्लाई के अंदर optocoupler लगा रहता है मैक्सिमम समय हमारा को एट वन सेवन ही देखने को मिलता है। तो इसके अंदर हमारा जो एक नंबर पॉइंट है यानी पिन है, ये रहा हमारा एक नंबर पिन, एक दो तीन और ये हमारा चार। ठीक उसी तरीके से एक दो तीन और ये हमारा चार। सबसे पहले आपको ये देखना होगा किसी भी पावर सप्लाई के अंदर अगर दो optocoupler लगा हुआ है और उस पावर सप्लाई के अंदर एक P W M B I C रहता है। पी डब्ल्यू एम आई सी को मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो जाए।
तो हमने यहाँ पर P W M I C भी ड्रॉ कर चुका हूँ। ये हमारा P W M I C और ये हमारा पावर सप्लाई के अंदर दो optocoupler लगा हुआ है। तो आखिर हमें कैसे पता करना है कि हमारे को कौन से optocoupler के अंदर जो हमारा फाइव एल ओ के लिए जो फीडबैक के काम करता है वो फीडबैक आईसी कौन सा है, क्योंकि इन दोनों में से एक ही फीडबैक के लिए इस्तेमाल किया जाएंगे और उसी फीडबैक optocoupler को ही हमको मॉडिफाई करने के लिए उसका चार नंबर पिन को हमें इस्तेमाल करना होगा। तो इसको समझने के लिए आसानी के लिए जो हमारा P W M controller IC होता है उस कंट्रोलर आईसी का जो दो नंबर पिन है, ये दो नंबर पिन मैं आपको इंडिकेट करके दिखा देता हूँ। दो नंबर पिन जहाँ पे एक डॉट किंबा बोर्ड के अंदर कुछ इस तरीके से इंडिकेशन दिया रहता है, इस तरीके से इंडिकेशन दिया रहता है, तो उस साइड हमारा एक नंबर हो गया। और उसके बाद जो हमारा दो नंबर पिन रहेगा, ये दो नंबर पिन इन दोनों optocoupler के अंदर किसी के भी साथ, यानी कि जिसके भी साथ चार नंबर पिन के साथ कनेक्टेड रहेगा वही आईसी हमारा फीडबैक के लिए इस्तेमाल होंगे। तो फाइव मान लीजिए हमको Double Optocoupler वाला किसी भी पावर सप्लाई को मॉडिफाई करके ठीक करना है, अगर हम फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर लगाएंगे उसके अंदर चार पिने रहता है और चार नंबर पिन हमारे को optocoupler के चार नंबर पिन के साथ कनेक्शन करना होता है क्योंकि वो फीडबैक के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो मान लीजिए ये एट ऑन सेवन ये हम दे देता हूँ optocoupler वन optocoupler टू। तो अगर मान लीजिए optocoupler वन अगर इसका चार नंबर पिन हमारे इस feedback P W M controller IC के साथ जुड़े हुए हैं तो हमको इस फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर का जो चार नंबर पिन है हमें optocoupler ऑन के चार नंबर पिन के साथ कनेक्शन करना होगा। उसके बाद आपका जो Double Optocoupler वाला पावर सप्लाई है वो रेडी हो जाएंगे या ठीक हो जाएंगे। उसके बाद अगर हम बात करें कि optocoupler ऑन इसके दो नंबर पिन के साथ आपस में कनेक्टेड नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, इसका जो दो नंबर optocoupler है इसका चार नंबर पिन के साथ आप कनेक्टिविटी चेक करके अगर आपको लगे कि हमारा A P W M I C का दो नंबर पिन optocoupler टू के चार नंबर पिन के साथ कनेक्शन है तो आप क्या कर सकते हो, हमारा फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर का जो चार नंबर फीडबैक के लिए इस्तेमाल किया जाता है पिन को आप इसे चार नंबर के साथ जोड़ सकते हो। चलिए दोस्तों अब मैं इसी चीज़ को बोर्ड के अंदर भी आपको ढूंढ के दिखाता हूँ। ये ये देखिए हमारा ये थर्टी टू इंच का ये हमारा एक एक कॉम्बो मदरबोर्ड है, इसके अंदर एक ही optocoupler लगा हुआ है, लेकिन जो मैंने आपको प्रोसेस बताया हूँ सेम टू सेम प्रोसेस इसके अंदर भी फॉलो होंगे। तो इसके अंदर देखिए यहाँ पे हमारा पी डब्ल्यू एम सिक्स पिन का आईसी लगा हुआ है। तो इसका दो नंबर पिन की अगर बात करें तो हमारा दो नंबर पिन इस साइड से यानी कि लेफ्ट साइड से जो हमारा एक नंबर से शुरू होती है तो हमारा दो नंबर पिन, इसका दो नंबर पिन ये जो optocoupler यहाँ पे लगा हुआ है इस optocoupler के चार नंबर पिन के साथ आपस में कनेक्टिविटी होना चाहिए। चलिए इसी चीज़ को मैं मल्टीमीटर से आपको चेक करके दिखाता हूँ। ये हमारा मल्टीमीटर और इसको मैं कंटिन्यूटी पे सेट करके रखा हूँ, यहाँ पे देखिए। और अब मैं क्या करूँगा, ये जो पी डब्ल्यू एम आई सी है इसका दो नंबर पिन और इस optocoupler का चार नंबर पिन के साथ हम टच करेंगे। देखिए कंटिन्यूटी मिल रहा है ना। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा ये जो optocoupler है, यही optocoupler हमारा फीडबैक के लिए इस्तेमाल करा गया है, जो हमारा 12 वोल्ट बन, बनेंगे। तो ये देखिए हमारे ये जो मदरबोर्ड है Double Optocoupler वाला ये बोर्ड, इस बोर्ड के अंदर दो optocoupler के लगा हुआ है। तो, तो मैंने इस बोर्ड को मॉडिफाई करके रिपेयर करके ठीक करा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इसका जो इसका जो optocoupler दो था दोस्तों, नीचे वाला जो optocoupler था, इसका जो चार नंबर पिन है, ये चार नंबर पिन हमारा ये जो पी डब्ल्यू एम आई सी है, इसका दो नंबर पिन के साथ कंटिन्यूटी मुझे मिल रहा था। तो मैंने इसी optocoupler के साथ मैंने जो है फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर का चार नंबर पिन को जोड़ दिया हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो। जिसके बाद हमारा ये बोर्ड रेडी हो चुका है Double Optocoupler वाला। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर आप ये के मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल है तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं उसके ऊपर बहुत ही जल्द वीडियो बना के आपके सामने पेश करूँगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, इस बोर्ड का जो पावर सप्लाई सेक्शन है, इस पावर सप्लाई सेक्शन का जो सिमेट्रिक डायग्राम है ये मैंने ड्रॉ करा हूँ, और इसके अंदर आपको दो optocoupler देखने को मिलेंगे। ये एक optocoupler है और ये एक optocoupler है। तो अगर आपके पास इस तरीके का सिमेट्रिक डायग्राम है तो इस डायग्राम के जरिए भी आप पता लगा सकते हो कि कौन सा हमारा optocoupler है वो किस काम के लिए इस्तेमाल करा गया है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो optocoupler इस्तेमाल किया गया है दोस्तों, ये 12 वोल्ट के लिए इस्तेमाल करा गया है। ये यहाँ पे देख सकते हो 12 वोल्ट आउटपुट यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये हमारा एक optocoupler हो गया। और यहाँ पे जो optocoupler इस्तेमाल किया गया है दोस्तों, ये optocoupler इस्तेमाल इसलिए करा गया है 5 वोल्ट और बैकलाइट के लिए इस्तेमाल करा गया है। यहाँ पे लिखा हुआ है 5 वोल्ट स्टैंड बाय, उसके साथ साथ बैकलाइट ऑन के लिए इस्तेमाल करा गया है। तो उस सिचुएशन में आप ये जो हमारा जिसके साथ एक जेनर डायोड भी अटैचमेंट है, वही हमारा 12 वोल्ट के लिए इस्तेमाल करा गया है। तो इस तरीके से भी आप Double Optocoupler वाला पावर सप्लाई को रिपेयर कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए विश you all the best.